जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं।
तो दोस्तों, आज मैं जिस मूवी को आपके लिए लेकर आया हूँ, इस मूवी का नाम है Killing Grounds. ये मूवी 2016 में रिलीज हुई थी और ये मूवी एक कपल कैंपिंग के ऊपर बनी हुई है। मैं आप सभी को इस मूवी को देखने के लिए ज़रूर सजेस्ट करूंगा और अगर आप इस मूवी और मेरे द्वारा एक्सप्लेन की गई बाकी की मूवीज़ को देखना चाहते हैं तो मेरे Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। कहानी शुरू होती है इयान और उसकी गर्लफ्रेंड समंथा से, जो कि न्यूयॉर्क के मौके पर रोमांटिक ट्रिप पर एक बीच पर जा रहे थे और रास्ते में वो दोनों एक पब पर रुकते हैं। उसी पब में इयान एक आदमी जर्मन से मिलता है, जो कि इयान को एक बहुत अच्छी जगह के बारे में बताता है, जहां पर वे वाटरफॉल को देख सकता था। जब दोनों कपल अपने तय किए हुए जगह पर पहुंचते हैं तो उस जगह की खूबसूरती देखकर वे दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। उनके कैंप के थोड़ी दूर पर किसी और का कैंप भी लगा हुआ था, लेकिन उन्हें वहां पर कोई भी नहीं दिखता। इयान जब वहां पर घूम रहा था तो उसे एक बच्चे का कैप मिलता है और दूसरी तरफ वो जर्मन को उसके एक दोस्त के साथ में देखते हैं। वे दोनों अच्छे आदमी नहीं थे और दोनों ही लड़कियों पर बुरी नजर रखते थे और वे उनका फायदा उठाना चाहते थे। उसके बाद में हमें तीन दिन पहले का समय दिखाया जाता है, जहाँ पर रॉबर्ट, उसकी वाइफ मार्गरेट और उनकी 16 साल की बेटी इमली और उनका एक छोटा सा बच्चा ओली को दिखाया जा रहा था, जो कि उसी जगह पर कैंपिंग कर रहे थे। वे लोग भी वहां पर वाटरफॉल को देखने आए थे और एमिली एक ऐसी टीनेजर थी जो कि सिर्फ अपने में ही खोई रहती थी। उसके पेरेंट्स ये चाहते थे कि वो भी बाकी लड़कियों की तरह घूमे फिरे और लोगों से बातें भी करे। अब प्रेजेंट टाइम में इयान और समंथा एक दूसरे के साथ में एंजॉय कर रहे थे। वे दोनों बुक में से एक दूसरे को कहानी सुना रहे थे और दूसरी तरफ जर्मन और चुक एक नाइट क्लब में लड़कियों के ऊपर चांस मार रहे थे ताकि किसी लड़की को अपने साथ ले जाकर उसका फायदा उठा सके। चुक लड़की को अपने साथ में हंटिंग पर चलने के लिए कहता है, पर उन लड़कियों को हंटिंग करना नहीं पसंद थी और वो उन लड़कों को मना कर देती है। जर्मन और चुक जब बाथरूम जाते हैं तो वहां पर उनको एक पुलिसमैन मिलता है और उससे हमें पता चलता है कि दोनों ने अपने पास में कुछ क्राइम किए हुए हैं। पुलिस के जाने के बाद में जर्मन चुक को उसका फोन दिखाने को कहता है और चुक का फोन देखकर जर्मन उसे तोड़ देता है, क्योंकि उस फोन में उनके पहले किए गए क्राइम के फोटोज थे, जिससे कि वो दोनों जेल जा सकते थे और वो पिक्चर्स अभी भी चुक के फोन में थे, इसीलिए जर्मन उसे गालियां भी देता है। फिर जर्मन चुक को इयान और समंथा के बारे में बताता है, जो कि वहां पर वेकेशन बनाने आए हुए थे। कहानी फिर से तीन दिन पहले की तरफ जाती है, जहां पर रात को एमिली को बुरा सपना आता है, जिससे उसकी नींद खुल जाती है और रॉबर्ट को दिखाई देता है कि उसकी कार का टायर पंक्चर हो गया है। अगले दिन वो फैमिली ये डिसाइड करती है कि वो वाटरफॉल देखने के लिए जाएंगे, जो कि वहां से कुछ ही दूर पर था, पर एमिली को कैंप में ही अकेले रहना था और वो उनके साथ नहीं जाती है। रॉबर्ट अपनी वाइफ मार्गरेट और अपने बेटे ओली को लेकर उस वाटरफॉल को देखने के लिए निकल जाता है। अब यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में समंथा और इयान उस कैंप में जाते हैं क्योंकि बहुत समय से उस कैंप में उन्हें कोई नजर नहीं आ रहा था। कैंप के अंदर जाने पर भी उन्हें कुछ नहीं मिलता और वहां पर इयान की कार थी जो कि पंक्चर पड़ी हुई थी और उन्हें उसे ठीक करवाना था। तीन दिन पहले जब एमिली कैंप में अकेली थी तो अपने फोन पर फोटोज देख रही थी और तभी उसे किसी के आसपास होने का एहसास होता है तो वो कार के अंदर बैठ जाती है और जब तक कि उसके पेरेंट्स वापस नहीं आए तब तक के लिए वो कार को लॉक कर लेती है। इधर दूसरी तरफ मार्गरेट रॉबर्ट से कह रही थी कि एमिली को थेरेपिस्ट के पास ले जाना चाहिए क्योंकि वो लोगों से घुलती मिलती नहीं है। कहानी फिर से प्रेजेंट टाइम में आती है जब इयान कार ठीक कर रहा था और तभी समानता को जंगल में घूमते हुए ओली मिला था जो कि भूख के कारण बेहोश हो गया था। इयान असल में डॉक्टर था तो ओली को चेक करता है और दोनों ही इस बात से हैरान थे कि ओली को छोड़कर उसके पेरेंट्स कहाँ गए थे। वो दोनों ओली को हॉस्पिटल ले जाने की सोचते हैं पर उनकी कार नहीं चलती और तभी वहां पर चूक आ गया था। इयान और समानता चूक से हेल्प मांगते हैं पर वो उनको ये कहता है कि कुछ दिन पहले वो जब यहाँ पर आया था तब ओली की फैमिली यहीं थी और वो ओली को हॉस्पिटल ले जाने से पहले जंगल में ही उसकी फैमिली को ढूंढने को कहता है। चूक इयान के साथ में वाटरफॉल की तरफ उसकी फैमिली को ढूंढने जाता है और समंथा ओली के साथ में कार में ही रुकी थी। कहानी फिर से तीन दिन पहले की तरफ जाती है जब एमिली कार में ही अपने पेरेंट्स का वेट करते करते सो गई थी और वहां पर जर्मन और चुक आकर एमिली का फायदा उठाने का सोच रहे थे। जर्मन पहले देखना जाता है कि आसपास और कैंप में कोई है तो नहीं और इस तरफ चुक की आवाज से एमिली की नींद खुल जाती है और उसे देखकर एमिली थोड़ा सा डर गई थी। एमिली चुक को वहां से जाने को कहती है पर चुक नहीं जाता है तो एमिली कार का हॉर्न बजा देती है और कार का हॉर्न सुनते ही रॉबर्ट और मार्गरेट को पता लग गया था कि एमिली किसी मुसीबत में है और दोनों कार का हॉर्न सुनकर एमिली की ही तरफ आने लगते हैं। उसे गालियां देता है क्योंकि वो उस लड़की को नहीं डरा पाया था और जर्मन एमिली को गन दिखाकर कार से बाहर आने को कहता है। एमिली मजबूरी में कार के बाहर आ गई थी और दूसरी तरफ मार्गरेट कैंप की साइड में आकर ओली को वहां पर रखकर एमिली को देखने के लिए जाती है और वो जब कार के अंदर जाकर देखती है तो रॉबर्ट बेहोश पड़ा हुआ था और एमिली को जर्मन और चूक सेक्सुअली हरास कर रहे थे। मार्गरेट फिर चुक पर अटैक करती है और तभी मौका देखकर एमिली वहां से भाग गई थी पर जर्मन उसे रोककर कहता है कि अगर वो भागी तो वो उसके पिता को मार डालेंगे और मजबूरी में एमिली को वहां पर ही रुकना पड़ता है। अब कुछ ही समय के बाद में चूक और जर्मन सभी को बंदी बना लेते हैं और उनके हाथ बांध देते हैं और वो उनके मुंह में भी टेप लगा देते हैं। फिर वो उनको जंगल के और भी अंदर ले जाते हैं और वहां जाने के बाद में चुक को एमिली का फोन देखकर ये पता लगता है कि उनका एक छोटा सा बेटा भी है और ये बेटा ओली था। अब उस फोन में चुक ने उस फैमिली की फोटोज खींच ली थी जब वे उन फैमिलीज को अब्यूज कर रहे थे। वे दोनों फिर ये डिसाइड करते हैं कि दोनों वो पहले फैमिली वाले को मारेंगे और बाद में जाकर वो ओली को ढूंढेंगे और वो उसे भी मार डालेंगे। पहले दोनों उन लोगों के साथ में खेल खेलने का सोचते हैं और सबके सर पर एक कैन रख दिया जाता है और चूक उस कैन पर निशाना लगाता है, लेकिन इस निशाने में गोली रॉबर्ट को जाकर लग जाती है और वो वहीं पर मारा जाता है।
मार्गरेट अपने पति को मरता हुआ देख रही थी और वो कुछ नहीं कर पा रही थी, इसीलिए वो अब अपने सर पर कैन नहीं रखने देती है। तो चूक उससे बहुत पिटता है। जर्मन उस पर निशाना लगाता है पर गोली मार्गरेट के कंधे पर लगती है। उसके बाद में वो एमिली को भी गोली मार देता है, जिसका उन दोनों ने बहुत बेरहमी से रेप किया था। जर्मन और चूक कैंप के अंदर आकर ओली को ढूँढने लगते हैं, पर ओली तो अपने पेरेंट्स को ढूंढता हुआ खुद ही जंगल की तरफ निकल गया था। सीन फिर कट होकर प्रेजेंट टाइम में आता है और इयान चुक को फॉलो करता हुआ वाटरफॉल की तरफ गया था और रास्ते में चुक कहता है कि उसे हंटिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद है और इस जंगल में वो अक्सर हंटिंग करने आया करता है। चलते चलते वे लोग उसी जंगल में आ जाते हैं जहाँ पर चुक और जर्मन ने उस फैमिली को टॉर्चर करते करते मार डाला था। इयान फिर वहाँ पर रॉबर्ट और एमिली की लाश को देखकर हैरान हो गया था और वो लाश बहुत ही ज़्यादा खराब हालत में थी और उसे देखकर पता लग गया था कि मरने से पहले उनको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया है। मार्गरेट की बॉडी वहाँ पर नहीं मिलती तो चूक टेंशन में आ गया था और उसे लगता है कि शायद मार्गरेट बच गई होगी क्योंकि उसे गोली बस कंधे पर ही लगी थी। तभी फिर थोड़ी देर के बाद में मार्गरेट भी मिल जाती है और इयान उसकी मदद करने लगता है। मार्गरेट इयान को चुक की सच्चाई बताने वाली थी कि तभी चुक उस पर गोली शूट करके उसे मार डालता है। दूसरी तरफ जर्मन समंथा के पास आता है और तभी उनको गोली चलने की आवाज़ सुनाई देती है। जर्मन जब अपनी गन निकालने जाता है तो समंथा को पता लगता है कि वो अच्छा आदमी नहीं है और वो इसीलिए ओली के साथ में कार के अंदर बैठकर कार को बंद कर लेती है। जर्मन कार का कांच तोड़ के समंथा को निकालने की कोशिश करता है, पर समंथा उसे अटैक करके ओली को लेकर जंगल की तरफ भाग गई थी। जर्मन अपने कुत्ते को छोड़ देता है और खुद भी उनको ढूँढने लगता है और इस तरफ चूक इयान को नहीं मारता है क्योंकि वो उसे दिखाना चाहता था कि वो समंथा के साथ में क्या-क्या करेगा। पर इवान को जब मौका मिलता है तो मौके का फायदा उठाकर वो जंगल की तरफ भागता है। इयान और समंथा दोनों ही अपनी जान बचाकर जर्मन और चुक से भाग रहे थे और गलती से चुक जर्मन पर ही गोली चला देता है। तभी ओली रोने लगता है तो चुक को उसकी आवाज़ सुनाई देती है। वो आवाज़ का पीछा करते हुए समंथा के पास जा पहुंचता है। वो फिर ओली को समंथा से छीनकर जमीन पर फेंकता है और इयान दूर से छुपकर ये सब कुछ देख रहा था। जर्मन चुक से उसे मारने को कहता है क्योंकि उसे दर्द सहन नहीं हो रहा था और जर्मन उसकी बात मानकर उसे गोली मार देता है और उसे इस दर्द से आज़ाद कर देता है। उसके बाद में वो समंथा को उसी जगह लेकर जाता है जहां पर उसने उन लोगों को टॉर्चर किया था। वहां पर वो समंथा को बांधकर उसके साथ में जबरदस्ती करने लग गया था, लेकिन अचानक से उसे कार चलने की आवाज़ आती है और इयान जर्मन की कार लेकर वहां से भाग रहा था। चूक समंथा को अपने साथ लेकर निकल जाता है और इयान ने ओली को अपने साथ में सेफ रखा था। चूक समंथा को उसके साथ कार में बिठाकर इयान को फॉलो करने लगता है, लेकिन कार के अंदर ही समंथा चुक पर ही अटैक कर देती है, जिससे कि कार एक जगह टकरा जाती है और दोनों बेहोश हो जाते हैं। दूसरी तरफ इयान एक पुलिस के घर जाता है और वो पुलिस को लेकर उसी जगह पहुंचता है। यहाँ पर समंथा को जब होश आता है तो देखती है कि चुक वहाँ पर नहीं है और वो अपने हाथों को खोलती है, जिसके बाद में वो पुलिस के कार को देखते ही अपना हाथ दिखाकर उससे मदद मांगती है और वो इयान के पास में जाना चाहती थी।
इयान भी अपनी पत्नी के पास में जाना चाहता था, लेकिन पुलिस उसे नहीं जाने देती क्योंकि हो सकता है वहाँ पर खतरा हो। अब दो पुलिस ऑफिसर कार के पास जाते हैं, पर चुक उन पर गोली चला देता है और चुक को देखकर समंथा झाड़ियों में छुप जाती है। एक्सीडेंट की वजह से चुक का पैर इंजर्ड हो गया था और वो समंथा के पीछे नहीं जा पा रहा था। वो वहीं से समंथा को डराता है कि अगर वो बाहर नहीं आई तो वो इवान को मार देगा और तब समंथा बाहर निकल आती है ताकि वो इयान को बचा पाए। इयान उसके पास में आता है, तभी समंथा को पता लगता है कि इयान अपने साथ में ओली को नहीं लाया था। ओली अभी भी जंगल में ही था और उसके साथ में जर्मन का डॉग भी था। इयान और समंथा कार चलाने लगते हैं, जहां पर पीछे चुक बैठा था, जिससे कि समंथा फिर से कार को क्रैश कर देती है। चुक उस कार से भागने की कोशिश करता है, पर समंथा उस पर अटैक कर देती है और उसे पत्थर से पीट पीट कर मार डालती है। अब कुछ समय के बाद में समंथा की आंख हॉस्पिटल में खुलती है और वो उठकर इयान को देखने जाती है, जहां पर इयान भी बिल्कुल ठीक था। मूवी यहीं पर खत्म होती है, लेकिन ओली का क्या हुआ ये कुछ नहीं बताया गया है और शायद ये भी हो सकता है कि जर्मन के उस खुखा डॉग ने ओली को जिंदा खा लिया हो। दोस्तों, ये मूवी एक ऐसे कपल के बारे में है जो अपनी छुट्टियां बनाने शहर से दूर आते हैं, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके साथ में कुछ ऐसा होने वाला है। तो आई होप दोस्तों you enjoyed the video. Video अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम बहुत ही जल्दी वन लाख क्रॉस करने वाले हैं।